अस्सलाम वालेकुम my YouTube family. आज मैं एक नए एसे के साथ हाजिर हुआ हूँ जो कि Global Warming का एसे भी है, Climate Change का एसे भी है। एसे की टॉपिक स्टेटमेंट है जी, humans are the biggest threat to the planet earth. Thesis statement, इसमें मैंने स्टांस लिया जी, due to various anthropogenic activities the earth has become the victim of deterioration, there is high time to save the planet for succeeding generation. कि अर्थ जो है वो ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से तबाही का शिकार हो चुकी है और टाइम आ गया है कि इसको नई आने वाली जनरेशन के लिए सेव किया जाए। जी आउटलाइंस की तरफ चलते हैं। आउटलाइन में पहला हेड है जी इंट्रोडक्शन, जैसे कि हर एसे में होता है। सेकंड मैंने क्वेश्चन रेज किया जी, how humans are the biggest threat to planet earth, कि ह्यूमंस जो हैं वो किस तरह अर्थ के लिए थ्रेट हैं। पहला टॉपिक है जी पॉपुलेशन एक्सप्लोजन। इसका इसका सेंटेंस जो है वो population explosion and the dearth of resources. Next है जी रैपिड अर्बनाइजेशन बाय डिफॉरेस्टिंग। तो इसका sentence rapid urbanization by deforesting is harmful for ecosystem. जिस तरह दरख्त काटे जाएंगे तो उस तरह आलूदगी भी बढ़ेगी और शहर शहरी आबादी के बढ़ने से हवा इन्वायरमेंट जो है उसमें चेंजिंग आएगी। तो नेक्स्ट है जी industrialization and burning of fossil fuels is threatening atmosphere. जी ज़ाहिर बात है इंडस्ट्रीज़ में जो ईंधन जलता है उससे कार्बन डाइऑक्साइड और मैथेन निकलती हैं, तो ये भी एटमॉस्फेयर के लिए एक थ्रेट है। Next, use of pesticides for increasing crop yield is polluting the soil. Pesticides जो फार्मर यूज़ करते हैं हशरात से बचाने के लिए, तो ये भी एक थ्रेट है। Next ji water pollution and wastage of water at large scale is a threat to white gold. White gold एक टर्म है जो वाटर के लिए यूज़ की जाती है, तो पानी जो है वो कम, पानी की कमी हो रही है और पानी वेस्ट भी किया जा रहा है ह्यूमन्स एक्टिविटीज़ से, तो ये भी एक थ्रेट है। नेक्स्ट है जी emission of greenhouse gases, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड और methane by daily human activities is producing the menace of global warming, तो ये भी एक थ्रेट है। Next ji nuclear radioactivity due to nuclear test is haunting the globe, तो न्यूक्लियर रेडियो एक्टिविटी जो कि टेस्ट से निकलती है ये भी एक थ्रेट है। Land pollution and the challenge of discarding huge anthropogenic waste, जो रेजिडेंशियल वेस्ट होता है जैसे घरों का कचरा वगैरह, तो ये भी एक थ्रेट है। तो नेक्स्ट मैंने head ji how human beings can prevent the degradation of the planet earth. मैंने इसमें सवाल उठाया जी कि ह्यूमन जो हैं वो अर्थ को कैसे बचा सकते हैं। तो first ji by limiting the excessive use and wastage of water.
Next ji, by transforming the shift from non renewable energy sources to renewable energy sources, जैसे कि कोल, गैस और तेल से एनर्जी बनाने के बजाय हम सोलर एनर्जी को, वाइंड एनर्जी को और वाटर एनर्जी को यूज़ करें, ठीक है। By banning nuclear test in open atmosphere, जो न्यूक्लियर टेस्ट होते हैं वो न्यूक्लियर रेडियो एक्टिविटी का सबब बनते हैं, तो इनको बैन किया जाना चाहिए। इस पर कई ट्रीटीज़ भी साइन की गई हैं, जैसे कि C T B T, comprehensive test ban treaty. Next ji, population management and proper control. कई ममालिक जो हैं इस पर गौर गौर फ़िक्र कर रहे हैं, तो ये भी एक इफ़ेक्टिव इनिशिएटिव है। Next, by harnessing sustainable means of agriculture for ensuring food security. बढ़ती हुई पॉपुलेशन के लिए ज़्यादा अनाज की ज़रूरत है, फूड की ज़रूरत है, तो ये भी मुख्तलिफ़ ज़राए से ज़्यादा यील्ड इसकी यानी पैदा किए जाने की कोशिश भी अर्थ को बचा सकती है। नेक्स्ट जी हेड है जी protective efforts by the states of the globe के मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ ने कौन से इकदाम किए हैं। पहला जी अर्थ समिट, नेक्स्ट है जी C T B T and I N F, उसके बाद है जी बाद है जी Montreal protocol, Kyoto protocol, COP series, COP twenty one, COP twenty two, COP twenty three, COP twenty four और COP twenty five, Paris climate change. Next है जी कंक्लूजन। ये एक एसे की मुकम्मल आउटलाइन है। ये एसे किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में लिखा जा सकता है, आइदर वो सी एस एस हो और पी एम एस हो। तो नेक्स्ट मैं आपको अपने एसे की ग्लिम्प्स दिखा देता हूँ। ये एसे का इंट्रोडक्शन है, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट लेके इसको रीड कर सकते हैं। नेक्स्ट है इसका बॉडी पैरा बॉडी पैराग्राफ, ठीक है। ये एसे का कंक्लूजन है जी। ये एसे मैंने अपनी रिसर्च से लिखा है, अपने हैंड से लिखा है, ठीक है। आप में से कोई जो इस एसे को, कोई मेरा दोस्त जो इस एसे को पढ़ना चाहे, कमेंट में मुझे अपना नंबर सेंड कर दें, मैं इसको पीडीएफ फॉर्म में ये एसे सेंड कर दूँगा। Thank you for watching. मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें और शेयर करें। Thank you जी, अल्लाह हाफिज़।